हेलो फ्रेंड्स, तो हम देख रहे थे अपना organic chemistry third B pharmacy fourth semester unit first हमारी चल रही थी। तो यहाँ पे आज जो हमारे टॉपिक आने वाले थे वो है हमारे DL system of nomenclature of optical isomer, फिर हमारे सीक्वेंस रूल है, फिर आरएस सिस्टम है। तो डीएल सिस्टम से पहले हमको एक टॉपिक जानना जरूरी है, तो आज की वीडियो में हम वही आपको करवाएंगे, representation of structure of molecules. यानी कि यहाँ पे हम आपको बताएंगे कि मॉलिक्यूल्स को हम कैसे मतलब रिप्रेजेंट करते हैं, लिखते कैसे हैं। ऑलरेडी हम करते आए अब तक, हमको पता भी है, लेकिन हमको उसका नाम नहीं पता, तरीका नहीं पता, तो इस चीज़ को हम आज यहाँ पे जो है जानने वाले हैं। तो ये आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है। सबसे पहले हम देखते हैं थ्री डी रिप्रेजेंटेशन कैसे करेंगे। मतलब ये समझिए टू डी हमारा ये पेज है कोई भी, अब कोई भी कंपाउंड जो थ्री डी होते हैं, आपने कभी अगर लैब वगैरह में देखे हो या कोई भी, तो ऐसे करके हमारे मॉलिक्यूल्स होते हैं छोटे छोटे, उनको आपस में अटैच करके हम थ्री डी फॉर्म में दिखाते हैं। लेकिन यहाँ पे हमारे पास सिर्फ हमारे पास एक पेपर है, इस पे हमको दिखाना है, तो किस तरह से हम थ्री डी करेंगे ये चीज़ हम जानेंगे। बाकी जो है इससे प्रीवियस वीडियोस हमने ऑलरेडी कवर कर लिए हैं, तो अगर आपको बेटर अंडरस्टैंडिंग चाहिए, अच्छे से आपको सारा समझना है, तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगी प्ले लिस्ट की, तो आप प्ले लिस्ट में जाइएगा या चैनल के अंदर आप डायरेक्ट जाके प्ले लिस्ट सर्च करेंगे, 4th semester में आपको मिल जाएगी। प्ले लिस्ट में आप जाएंगे ना तो लेक्चर वाइज जब आप लगातार देखते जाएंगे आपको सारा कुछ जो है बहुत अच्छे से समझ आएगा। तो मेरी राय है कि आप प्ले लिस्ट में जाके लेक्चर वाइज सारा देख-, देखना, आपको Organic chemistry बहुत सिंपल लगने लगेगी। चलिए यहाँ पे समझते हैं। तो यहाँ पे हमारे दो मेथड हमने यहाँ पे दिखाया आपको, एक हमारा wedge dash, इसको हम ये भी बोलते हैं फ्लाइंग wedge projection. तो ये हमारा होता है थ्री डी रिप्रेजेंटेशन, मतलब कोई भी हमारा मॉलिक्यूल्स है उसको हम थ्री डी कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, इस चीज़ के बारे में यहाँ पे बताया गया है। तो चलिए इसके लिए मतलब ये कायरल और अकायरल मॉलिक्यूल्स के लिए हो जाता है वैसे, लेकिन मोस्टली हमारा यूज़ होता है टेट्राहेड्रल मॉलिक्यूल्स के लिए। अब टेट्राहेड्रल का मतलब हो गया कि कार्बन हमारा है, उसके साथ हमारे चार वो जन, मतलब कोई भी स्ट्रक्चर बन रहा है हमारा टेट्राहेड्रल है, उसमें चार चीज़ें होनी चाहिए हमारी। ठीक है फ्रेंड, तो यहाँ पे ये आपको दिख रहा होगा। अब कैसे मैं आपको सिंपल बता देता हूँ। ये वाली जो हमारी चीज़ आपको दिख रही है, जो हमारा बीच का कार्बन हो गया, उसके साथ हमारी ये और ये जो आपको ये सिंपल लाइन दिख रही होंगी, प्लेन लाइन, ये हमारी होती है इन द प्लेन, मतलब प्लेन के अंदर कोई भी चीज़ हमारी कैसे हो रही है वो चीज़। उसके बाद हमारी ये वाली जो आ गई, ये हमारी आप समझिए बिलो द प्लेन, और ये हमारा आ गया, ये हमारा हो गया अबव द प्लेन. अब इस चीज़ को एक्सप्लेन कैसे करना है, समझेंगे कैसे, वो मैं आपको अभी बताता हूँ। चलिए रिप्रेजेंट करके देखते हैं इसको। अब कॉलेज तो बंद है अभी, तो मेरे पास वो कुछ नहीं है, मैं इसी से आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। जैसे ये समझिए लेट हमारा ये है, तो ये हमारा एक प्लेन में आ गया ऐसे वाला, जो हमारा जैसे ये समझिए तीन हमारे एक्सिस होते हैं एक्स वाई जेड, और हम जनरली जो है टू डी में रिप्रेजेंट करते हैं। एक हमारा ये हो गया, एक ये हो गया, एक्स वाई दो प्लेन में। ठीक है, तो आप ये समझिए इसको मैं इस तरह से बना देता हूँ, ये भी हमारे दो प्लेन ही हो गया एक्स वाई, ये हमारा क्या है एक प्लेन में है। अब हम क्या करते हैं, जो हमारे ये दो कंपाउंड आपको दिख रहे होंगे सी एच ओ और सी एच टू ओ, ये हमारे क्या है एक प्लेन में है। यहाँ पे आपको दिख रहे हैं ये प्लेन में है। अब अगर आप यहाँ से देखेंगे ये हमारा थोड़ा आगे को आ रहा है, ये क्या हो गया, अबव द प्लेन। ये हमारा पीछे को जा रहा है, ये हमारा क्या हो गया, बिलो द प्लेन। तो इस तरह से हम जो है अपने थ्री डी में रिप्रेजेंट करते हैं किसी भी चीज़ को कि एक हमारे ये प्लेन में हो गए दोनों के दोनों सेम, फिर एक हमारा ये हो गया अबव द प्लेन, यानी कि जैसे ये हमारा अगर प्लेन है पूरा तो इस प्लेन के ऊपर को आ रहा है ये हमारा अबव द प्लेन, और एक इस प्लेन के पीछे जा रहा है, ये देखिए ये पीछे जा रहा है, ये हमारा हो गया बिलो द प्लेन. तो इस तरह से हमारी ये कुछ चीज़ें यहाँ पे होती हैं, जैसे चार हैं, ये हमारी इन द प्लेन हो गई, ये हमारा बिलो द प्लेन, ये हमारा अबव द प्लेन. जो ये वाला होता है डार्क, इसको हम बोलते हैं वेज, और ये हमारा है लाइनों वाला, इसको हम बोलते हैं डैश। कई कई बार ऐसा भी हो सकता है कि इसको मतलब वाइस वर्सा कर देते हैं, उल्टा कर देते हैं, इसको कर देंगे डैश, इसको कर देंगे वेज, पर होगा ऐसे ही कि एक हमारा वेज होगा, एक हमारा डैश होगा। मोस्टली जो यूज होता है वो मैंने यहाँ लिख दिया है अबव द प्लेन, और ये हमारा होता है बिलो द प्लेन. तो इस तरह से जो हम यहाँ पे रिप्रेजेंट करते हैं अपने कोई भी थ्री डी स्ट्रक्चर को अगर रिप्रेजेंट करना होता है तो। अब बात करते हैं हम अपना दूसरा हमारा है fischer projection. ये बहुत ज़्यादा मतलब वाइडली यूज़ करते हैं, सिंपलेस्ट मेथड होता है, और आपने जो भी देखे होंगे अब तक बायोकेमिस्ट्री पढ़ी थी या आगे आपने केमिस्ट्री वगैरह पढ़ी थी, तो हमारे जो कार्बोहाइड्रेट थे, ग्लिसरल्डिहाइड था, ग्लिसरीन था, जो भी मतलब मोस्टली कंपाउंड थे वो हमारे fischer projection की मदद से ही किए जाते थे। तो फ़र्क क्या है, ये हमारा थ्री डी रिप्रेजेंटेशन था और ये हमारा है टू डी रिप्रेजेंटेशन। अब यहाँ पे आपको दिख रही होगी, इसमें हम सिंपली क्या करते हैं, लाइनें खींचते हैं, और लाइनों में क्या होता है, जो हमारे ये वाले डॉट हैं इस पे तो हम जो हमारे एटम होते हैं उसको अटैच करते हैं, और जो एटम ग्रुप है उनको हम अटैच करते हैं, और जो बीच वाले ये चीज़ है इसको हम एज अ कार्बन मानते हैं, मतलब जो हमारी क्रॉस सेक्शन वाला एरिया हो गया ये वाली लाइन, इसको हम कार्बन मानते हैं। जैसे ये हमारा ग्लिसरल्डिहाइड हो गया, सी एच ओ ऊपर है, नीचे हमारा सी एच टू ओ एच हो गया, ये हमारे इन लाइनों को मतलब ये रिप्रेजेंट कर रहे हैं, यहाँ पे हमको इसको लिखना पड़ता है। बीच के जो हमारे कंपाउंड क्रॉस सेक्शन, इसको हम लिखेंगे नहीं, एज अ ये हमारा क्या है, हम इसको कार्बन मानते हैं। तो इसमें हमारा एक कार्बन कंपाउंड है। यहाँ पे हमारे आपको दिख रहे होंगे ये हमारा ईथेन है। अब यहाँ पे ये हमारे हाइड्रोजन लग गए तीन, इधर हाइड्रोजन लग गए, जो हमारे ये बीच की जगह है ये हमारी हो गई कार्बन की, तो दो कार्बन हो गए और तीन तीन हाइड्रोजन हो गए, हमारा ये हो गया ईथेन। तो इस तरह से हम इसको जो है रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये हमारा सिंपलेस्ट मेथड है, मोस्टली जो है यही यूज किया जाता है हमारा fischer projection. और इसका एक और नाम भी है जो हमारा फ्लाइंग वेज है, तो यहाँ पे वेज हमारे यही रहेंगे और इसको हम फ्लाइंग बोलते हैं क्योंकि थोड़े उड़ते हुए से ये हमारे लगते हैं। तो इस तरह ये हमारा प्रोजेक्शन आई होप आपको समझ आ गया होगा। अब बात आती है कि हम जो है वेज को फिशर में कैसे करेंगे, मतलब जो हमारी डीएल प्रोजेक्शन है, डीएल सिस्टम है, उसके अंतर्गत हमको करना क्या पड़ता है कि हमें पहले कंपाउंड को fischer projection में लाना पड़ता है। अब अगर कोई कंपाउंड हमारा थ्री में है तो अगर हमको उसकी डीएल कॉन्फ़िगरेशन बतानी है तो हम कैसे बताएंगे। अब आपको अभी कंफ्यूजन भी हो रहा होगा कि डीएल कॉन्फ़िगरेशन एक्चुअल में है क्या, तो वो आपको इसकी नेक्स्ट वीडियो मिलेगी, उसमें आपको अच्छे से समझा दिया जाएगा क्या चीज़ है। अभी बस आप ये समझिए कि हमको ये प्रोजेक्शन रिप्रेजेंटेशन समझिए, ये हमारा थ्री है, ये हमारा टू है। अब इसको थ्री से हम टू में कन्वर्ट करते हैं, फिर इससे हम जो अपनी डीएल कॉन्फ़िगरेशन के बारे में पता लगाते हैं। तो कैसे करते हैं ये चीज़ मैं आपको बता देता हूँ। जैसे हमारा ये समझिए कि ये हमारा वो कंपाउंड था, कोई भी कंपाउंड है, ये हमारा थ्री डी में रिप्रेजेंटेशन है, ये हमारा इन द प्लेन है, ये हमारा अबव द प्लेन है, ये हमारा बिलो द प्लेन है।
अब आपको करना क्या होगा कि इसको आपको इस वाली साइड से देखना है जिस साइड पे हमारा क्या लगे हो, ये वाले लगे हो अबव द प्लेन और बिलो द प्लेन. अब बात सिंपल सी है, लेकिन इसको लिखने में आप देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक ये मैंने कंप्लीट नोट्स तो लिख रखे हैं, तो आप इसको जो है नोट डाउन कर लेना। वैसे एग्जाम में ये वाला नहीं आता है, ये मैंने सिर्फ आपको समझाने के लिए लिखा है, क्योंकि समझाना जरूरी है, क्योंकि शायद एक आध ट्रिक वगैरह कभी आ सकती है या एक आध क्वेश्चन कभी बन सकता है, आपके कॉम्पिटिशन में भी बन सकता है कि आप इसको थ्री डी रिप्रेजेंटेशन से टू डी में कन्वर्ट कीजिए। तो ये दोनों थे, ये भी हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट हमारा डीएल सिस्टम है, लेकिन उसके लिए हमको ये जानना बहुत जरूरी होता है। ठीक है फ्रेंड, तो ये दो हो गए थे। कन्वर्जन कैसे करेंगे, सिंपल है कि हमारा जो कोई कंपाउंड हो उसको आप उस साइड से देखिए जिस साइड पे हमारे ये अबव द प्लेन और बिलो द प्लेन वाले जो हमारे एटम या ग्रुप अटैच होते हैं। थोड़ा विजुअलाइज कर रहे हैं इस चीज़ को, आपको इससे बहुत ज़्यादा ईजी होगा और एक एग्जाम्पल आप सारा कुछ समझ जाएंगे। तो एग्जाम्पल समझिए, ये हमारा है ए बी सी डी, ये चीज़ हमने थ्री डी बना रखी है, ये हमारा अबव द प्लेन, ये हमारा बिलो द प्लेन और ये हमारा एक प्लेन में। अब जब हम इसको क्या करते हैं, इस वाली साइड से देखते हैं, आपको यहाँ दिख रहा होगा, आप लोग देख रहे हैं, देखिए ये तो आप ही को देख रहा है मुझे लग रहा है, खैर कोई बात नहीं, देखने दो। तो आपको क्या करना है, इसको देखना है इस तरफ से, यानी कि सी डी जहाँ पे ये ग्रुप अटैच है उस तरफ से, तो आपको कुछ इस तरह दिखाई देगा। अगर आप थोड़ा विजुअलाइज कीजिए, आप इसको थोड़ा ऐसे रोटेट करेंगे, रोटेट करेंगे तो आपको ये दिखाई देगा कि ये वाले दोनों तो हमारे एक ही प्लेन में आपको दिखेंगे ए बी, और ये वाला सी है जो हमारे क्या होगा, इसका लेफ्ट साइड होगा, तो आपको यहाँ लेफ्ट साइड में करना है और ये हमारा होगा राइट साइड, आपको इधर करना है। ठीक है फ्रेंड, अब बस आपको जैसे ये दिख रहा है इसी को आपको लाइन स्ट्रक्चर में फॉर्म कर देना है। क्रॉस में ए बी हमारे सिंपल हो गए और ये हमारा लेफ्ट साइड था तो सी इधर लग गया और ये हमारा डी हो गया। तो ये हमारा पूरा थ्री डी से टू डी में कन्वर्ट हो चुका है। तो इसी तरह हम इसको जो है रिप्रेजेंट करते हैं बहुत ही सिंपल तरीके से। आई होप आपको समझ आ चुका होगा कैसे करते हैं। अब बात की जाए अगर मान लीजिए ये मतलब हमारा दूसरी तरफ है, इसकी मिरर इमेज है, तो जैसे ये समझिए ये आपकी इमेज है। अब आप क्या करेंगे, इस साइड से इसको देखेंगे और जब आप इस तरफ से इसको देख रहे हैं इस तरफ से, तो आपको क्या दिख रहा होगा कि ये वी आर है, ये हमारा क्या है, राइट हैंड साइड है। बी आर क्या है हमारा राइट हैंड साइड और ये हाइड्रोजन है, ये हमारा क्या है लेफ्ट हैंड साइड है। तो उसी के अकॉर्डिंग आप यहाँ पे क्या करेंगे, इनको फॉर्म कर देते हैं कि बी आर को आप क्या लेंगे, यहाँ पे ये वाला जो बी आर है ये हमारा, इससे पहले आप ये बनाएंगे, ये और ये तो हमारे वर्टिकल में हो ही जाएंगे, आई और सी एल ये आपको प्लेन दिखेंगे। ये बी आर आपको इधर से देखेंगे तो राइट हैंड साइड दिख रहा है, तो ये बी आर हमारा आ गया राइट हैंड साइड। इधर देखेंगे ये आपको एच दिख रहा है right hand left hand side, तो इस तरह, तो ये हमारा बन गया इसका फीचर। और इसका तो आपने बना ही लिया था कि ये हमारे हो जाएगा आई ऊपर सी एल नीचे। अब अगर हम इधर से देखेंगे, इधर से, तो बी आर हमें दिखेगा लेफ्ट की साइड, बी आर हो गया, और एच दिखेगा हमें राइट की साइड, तो ये एच हो गया। तो इस तरह हम जो है इसको रिप्रेजेंट करते हैं और थ्री डी से टू डी में कन्वर्ट करते हैं। तो आई होप ये सिंपल सा टॉपिक आपको समझ आ गया होगा। ये आगे हमारे जाके बहुत ज़्यादा काम आने वाला है कॉम्पिटिशन से लेके हर तरफ। अब एक प्रोजेक्शन और रह गया था, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। मे बी एग्जाम वगैरह में वैसे कभी आता नहीं, लेकिन आपके काम आए। ये हमारा होता है न्यू मैन प्रोजेक्शन। तो इसमें सिंपली करना कुछ नहीं, जैसे आपका ये ईथेन ले लिए एग्जांपल, तो आपको दो चीज़ है, ये हमारा होता है अबव द प्लेन, ये हमारा होता है बिलो द प्लेन. ये थ्री डी स्ट्रक्चर ही होता है हमारा, थ्री डी रिप्रेजेंटेशन होता है। करना क्या है, जैसे आपको ईथेन बनाना है तो एक तो आपका ये मेथड होता है टू डी वाला, जैसे हमने सिंपल क्या करना है, सी एच थ्री और सी एच थ्री। ये हमें ऐसे कर देते हैं, यहाँ हाइड्रोजन हाइड्रोजन अटैच है, यहाँ हाइड्रोजन अटैच है। अब हमको इसको करना है टू डी में, थ्री डी में कन्वर्ट। तो हम क्या करेंगे, एक ले लेंगे ये हम इस तरह से, तो इसको हम जो तीन हाइड्रोजन अटैच करेंगे ये हमारा होता है अबव द प्लेन, और एक हम ले लेते हैं पीछे जो पतला ये क्या होता है इसके पीछे छुप जाता है, इस पर हम तीन हाइड्रोजन अटैच करते हैं तो ये हमारा होता था बिलो द प्लेन. तो बहुत ही सिंपल है, आपको किसी का भी करना हो आप ऐसे करेंगे और यहाँ पे तीन आप ऊपर अटैच कर देंगे, और जो आपको बिलो द प्लेन करना है उसको आप क्या करेंगे, यहाँ से इसको कट करेंगे, मतलब इसके ऊपर आप उसको नहीं चढ़ाएंगे क्योंकि वो इसके पीछे क्या है, छुप गया है। तो यही हमारा सिंपल सा टॉपिक था। मिलते हैं आपसे बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम इसके डी एल नॉमेनक्लेचर सिस्टम के बारे में जानेंगे। बस अभी आप इतना समझिए कि जो हमारा डी होता है, डी फॉर होता है हमारा जो right hand side clockwise rotation करता है वो, और एल हमारा होता है एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन करता है वो। तो इसी से रिलेटेड ये टॉपिक है और इसी के अकॉर्डिंग हमको जो नॉमेनक्लेचर करना है अपने ऑप्टिकल आइसोमर का। तो चलिए मिलते हैं आपसे बहुत जल्द, तब तक के लिए thank you friends, take care and और जो भी आपको कुछ चाहिए हो, मतलब ग्रुप ज्वाइन करना कुछ भी हो, तो आप डिस्क्रिप्शन में एक बार विजिट कीजिएगा, आपको सारा कुछ मिल जाएगा। Okay friends.